अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो बहुत मेहरबान नहायत रहम वाला है। तो हम आपके लिए आज keema do pyaza की रेसिपी लेके आए हैं, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। और इस ठंड में आप बहुत ही आसानी के साथ इसे बना सकते हैं। ठंड में जब काम करने का ज़्यादा दिल नहीं कहता तो आसान सी रेसिपी और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी हम आपके लिए लेके आए हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसको हमने कैसे बनाया है, क्या-क्या सामान लिया है। बहुत ही कम सामान के साथ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी रेसिपी तैयार होने वाली है। तो आपने वीडियो को लास्ट तक देखना है और आपसे मेरी दरख्वास्त है कि चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो देखिए हमने यहाँ पे सामान जो लिया है, qeema लिया है हमने यहाँ पे 400 ग्राम और हमने यहाँ पे टमाटर जो लिया है, दो बड़े साइज़ का टमाटर हमने कट कर लिया है। बहुत काफ़ी बड़े साइज़ का था इसलिए हमने दो बड़े साइज़ का कट किया है। अगर छोटा टमाटर हो तो आप 3 से 4 टमाटर को कट कर लें और रफली हमने बस मोटा-मोटा सा कट कर लिया है। और हमने प्याज को देखिए कुछ इस तरीके से कट किया है। दो प्याज भी हमने कट की है और कुछ इस तरीके से कट की है, इसकी इस तरीके से स्लाइस किए हैं। तो आपने भी इसी तरीके से कर लेना है, या ऐसे स्लाइस करेंगे तो वो देखने में ज़्यादा अच्छी लगेगी। और यहाँ पे सब्ज़ धनिया और मिर्च का इस्तेमाल हम करेंगे, बिल्कुल लास्ट में हम करेंगे कट करके। और खड़े गरम मसालों में हमने देखिए तेज़पत्ता लिया है, दालचीनी है और यहाँ पे काली मिर्च के दाने हैं कुछ, और यहाँ पे सफ़ेद इलायची और थोड़ी सी लौंग का हमने इस्तेमाल किया है। एक चम्मच साबुत धनिया हमने यहाँ पे लिया है और एक चम्मच हमने यहाँ पे ज़ीरा लिया है। दोनों चीज़ों को हम ड्राई रोस्ट करके बस हल्का दरदरा सा कूटेंगे और इसका इस्तेमाल करेंगे। यकीन माने बहुत ही ज़बरदस्त इसका फ्लेवर आने वाला है। अदरक लहसुन का पेस्ट हमने यहाँ पे इस्तेमाल किया है और यहाँ पे दरदरी सी पिसी हुई मिर्चों का इस्तेमाल हमने एक चम्मच किया है। और तीन यहाँ पे साबुत लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है, जिसको कि हम टुकड़ों में तोड़कर इस्तेमाल करेंगे। एक मिर्च से हमने तीन टुकड़े कर लेने हैं और उसको हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो चलिए अब फटाफट से गैस की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कढ़ाई में हम पहले डाल के अपने धनिया और ज़ीरा को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। खुशबू एक्टिवेट होने तक बस हमने हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा हमको नहीं भूनना है, बस कलर भी नहीं चेंज करना है, बस हल्की सी खुशबू आने लगे तो हम इसको निकाल लेंगे। और फिर इसी कढ़ाई में हम अपना qeema बनाने वाले हैं। तो फिर चलिए इसमें निकालने के बाद फटाफट से हम इसमें तेल डाल लेते हैं और तेल को गर्म होने देते हैं। तेल के गर्म होते ही उसमें हमने गरम मसाला ऐड कर दिया है और इसमें लाल मिर्चों को हमने शामिल किया। लाल मिर्चें शामिल करते ही हम फ़ौरन से qeema शामिल कर देंगे, नहीं तो मिर्चें जल जाएंगी। और qeema को शामिल करके हम अच्छे से इसे चलाएंगे ताकि qeema बिल्कुल अलग-अलग हो जाए। देखिए अच्छे से चला के हम इसको भूनेंगे थोड़ी देर तक। तो देखिए इस तरीके से हम कीमे को अलग कर रहे हैं, qeema भी अलग होने लगा है और कलर भी चेंज होने लगा है। तो थोड़ा सा इस तरीके से हम चला देंगे और फिर इसमें हम शामिल करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करने के बाद हम इसमें नमक शामिल कर देंगे। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल कर लें, वैसे हमने आधे चम्मच से थोड़ा ज़्यादा शामिल किया है। और हम अच्छे से इसे चलाएंगे और इसे हम भूनेंगे। आँच को हम बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं रखेंगे, आँच को हमने मीडियम रख के पकाना है। तो देखिए इसको भूनते हुए हमें 2 से 3 मिनट का टाइम हो चुका है।
बहुत ज़्यादा हमने भुनाई नहीं की है, अभी हमारा कीमा रसीला सही है। तो हमने इसमें अब टमाटर ऐड कर दिया है। टमाटर को भी हमने इस तरीके से भून लेना है एक से दो मिनट तक। और टमाटर देखिए अपना पानी छोड़ने लगा है और कीमा भी अभी हमारा हल्का सा रसीला था, तो हम यहाँ पे ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन लगा के हम टमाटर को नरम होने देते हैं और कीमा को भी गलने देते हैं। छः मिनट तक हमने इस तरीके से हल्की आंच पे पका लिया है, तो इसे हम चेक कर लेते हैं। देखिए हल्का सा टमाटर सब नरम हो गया है और टमाटर ने अपना छिलका भी छोड़ दिया है। देखिए जिस अब हम चला रहे हैं तो छिलका बिल्कुल अलग हो रहा है। तो इस तरीके से आसानी से जितने छिलके आ रहे हैं हम उन्हें निकाल लेंगे। सभी टमाटर के छिलकों को हम आसानी से जो जितना आ रहा है निकाल लेंगे और फिर इस तरीके से इसे थोड़ा सा मसलते हुए और थोड़ा सा इस तरीके से कट करते हुए हम उसे चलाएंगे और फिर हम ढक्कन लगा के पकाएंगे। पाँच मिनट तक फिर हमने ढक्कन लगा के पकाया है और देखिए अब अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे और अच्छे से चलाएंगे इसे। फिर हमने ढक्कन लगा दिया है। तीन मिनट तक ढक्कन हमने लगा के पका लिया है और अब हम खोलेंगे और इसे हम अच्छे से फिर से एक बार चलाएंगे। अब देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा कीमा भुन गया है। कीमा हमारा लगभग गल भी गया है और हम अच्छे से इसको भून दिए हैं तो टमाटर भी बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। तो इसमें हमने अब हरी मिर्चें शामिल कर दी और प्याज भी शामिल कर दिया है। अब प्याज को हम दो मिनट तक मीडियम ही आंच हमने रखी हुई, आंच को हमने तेज़ नहीं किया है। थोड़ी देर तक हम इसके साथ फ्राई करेंगे। प्याज भी अब हल्का सा अपना पानी रिलीज़ करने लगा है, तो इसमें हमने धनिया और ज़ीरा को जो दरदरा सा कूट के रखा था इसे शामिल कर दिया है और हमने फिर ढक्कन लगा के इसे तीन मिनट तक पका लिया है। इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के हम इसको पकाएंगे। ढक्कन लगा के इसे चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। अब बिल्कुल अच्छे से देखिए पक चुका है और हमारा कीमा तैयार हो चुका है। काफ़ी खुशबूदार, काफ़ी लजीज कीमा तैयार होता है, तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। और इसमें अब एंड में हम शामिल कर रहे हैं सब्ज़ मिर्च और धनिया और इसे हम अच्छे से चला देंगे। तो लीजिए बनकर तैयार हो चुका है हमारा keema do pyaza। Stew keema कह लें, keema do pyaza कह लें, प्याज वाला कीमा कह लें, जो भी कह लें, बहुत ही लजीज बन के तैयार होता है। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरे दिल से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी दें। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में उम्र बरकत अता फरमाए। शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी किसी टेस्टी और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।